राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक राजकुमारी के धोखे की कहानी, कैसे वह अपने पति को मार देती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक गरीब ब्राह्मण अपनी पत्नी और अपने बेटे के साथ रहता था। वह बेचारा, उसके पास थोड़ी सी जमीन थी जिसमें वह अपनी खेती करके अपने बेटे और अपनी पत्नी का गुजारा करता था। लेकिन एक बार उस गांव में इतना अकाल पड़ा कि उसकी खेती पूरी नष्ट हो गई। अब जो उस गरीब व्यक्ति के घर में खाने को अन्न का एक दाना भी नहीं रहा। उसकी पत्नी और बेटे जो है उनकी बहुत ही दयनीय स्थिति हो गई और वे भूखे मरने की नौबत आ गई। अब जो उसका जो किसान का लड़का था वह थोड़ा बड़ा था, तो वह अपने पिता से बोला, पिताजी, इस गरीबी में आप अपना और माँ का ही पेट नहीं भर पाते हो, आप दोनों का पेट भरना मुश्किल है, ऊपर से मैं भी आपके लिए बोझ बन गया हूँ। इस छोटे से गांव में रहकर मुझे कोई काम धंधा भी नहीं मिलता है जिससे मैं आपकी मदद कर सकूं। अब मैं बाहर जाकर किसी नगर या शहर में जाऊंगा और अपने लिए रोजी रोटी कमाऊंगा, क्योंकि इस छोटे से गांव में तो काम नहीं मिलेगा। और मेरे उसके पिता ने कहा कि ठीक है बेटा, जैसा तुम्हें सही लगे, मेरे पास तो तुम्हें आशीर्वाद देने के सिवा कुछ और नहीं है। वह लड़का जो अपने माता पिता से भारी मन से, अपना बहुत ही उदास मन से वह अपने माता पिता से विदा लेता है और वह लड़का सोचता है कि अपने भाग्य को तो जरूर आजमाना चाहिए, शायद और बाहर जाकर मेरा भाग्य या मेरा सितारा, जो भाग्य का सितारा है, चमकने लगे। और वह गांव छोड़कर शहर की ओर चल देता है। शहर पहुंचने पर उसे पता चलता है कि जो उस नगर का राजा है उसकी अपने पड़ोसी राजा के साथ लड़ाई चल रही है। राजा को जो स्वस्थ नौजवान हैं उनको अपनी सेना में भर्ती कर रहा है, उसे नौजवानों की जरूरत है। वह लड़का भी बिना कुछ सोचे समझे झट से जो सेना में भर्ती हो जाता है। अब जो शत्रु की सेना जो थी वह बहुत शक्तिशाली थी और जो राजा की सेना थी वह बहुत कमजोर थी, यानी कम भी थी और उनमें साहस भी इतना नहीं था। शत्रु की सेना के आगे राजा वाली सेना का टिकना बहुत कठिन हो रहा था। उसका सेनापति सबको साहस बंधा रहा था, पर बहुत सारे सिपाही फिर भी अपनी जान बचाकर भागने लगे।
तब उस लड़के ने देखा, उसने सोचा जिंदगी तो उसने बहुत करीब से देखी थी, क्योंकि वह बहुत गरीब था और भूखा न मरने की नौबत आ गई थी। तो उसने सोचा कि भूख से भी मरना ही है तो क्यों ना बहादुरी दिखाई जाए, या तो जीत गए या मरते मरते वीरगति को प्राप्त हो जाएंगे, कम से कम मेरा नाम तो होगा। ऐसे भूखे मरने से तो ज्यादा अच्छा है कि मैं मर ही जाऊंगा। यह सोचकर उस लड़के ने पीठ दिखाकर भागने वाले सभी सिपाहियों को बुलाया और शत्रु का बहादुरी से सामना करने के लिए उकसाया। उसकी जोश भरी बातें सुनकर सारे सिपाहियों में जोश आ गया और वे अपने देश की रक्षा के लिए जी जान से लड़ने लगे और वे शत्रु की सेना उनके आगे परास्त हो गई और वे मैदान छोड़कर भागने शुरू हो गए। जो बूढ़ा सेनापति था वह इस लड़के के जोश और बहादुरी से बहुत प्रसन्न हुआ। जब उनकी सेना जीत गई और पड़ोसी राज्य को उन्होंने अपने कब्जे में कर लिया और उनका अपना राज्य और बढ़ गया, तब जो प्रधानमंत्री था, जो उसका मंत्री था, उसने आकर राजा को सारी बातें बताई और उस लड़के की बहुत बड़ाई की। इस पर राजा बहुत खुश हुआ। उसने अपने मंत्री को बुलाया और उससे कहा कि उस लड़के को अच्छे से इनाम देकर उसे सम्मानित किया जाना चाहिए और उसे राज्य में किसी और ऊंचे पद पर रखना चाहिए। वह लड़का अब राज दरबार और राजमहल में एक हिस्सा बन गया। राजा को भी वह लड़का बहुत पसंद था। लेकिन राजा की एक लड़की थी, राजकुमारी जो थी इकलौती राजकुमारी थी। राजा के कोई और संतान नहीं थी, केवल एक ही राजकुमारी थी जो देखने में बहुत सुंदर थी, पर वह बहुत घमंडी थी। उसे कोई भी लड़का, कोई भी राजकुमार पसंद नहीं आता था, क्योंकि उसने कसम खाई थी कि वह उस युवक से शादी करेगी जो उसकी शर्तों को मानेगा और उसे अपने आपे से भी ज्यादा अधिक प्यार करेगा। वह उसे उसकी उसने उसे शर्त दे रखी थी कि जब वह मर जाएगी, अगर वह अपने पति से पहले मर जाती है तो उसका पति जो उसे इतना प्यार करे कि उसकी कब्र में जिंदा ही साथ के साथ दफन हो जाए, और उसका पति पहले मरता है तो वह भी उसी के साथ उसकी कब्र में दफन हो जाएगी, क्योंकि पति की मृत्यु के बाद पत्नी के जीवन का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। उसी तरह पत्नी के मरने के बाद पति के जीवन का कोई महत्व नहीं है। उसकी यह बेहुदी सी शर्त को सुनकर सब राजकुमार जो भी थे, कोई भी उससे शादी करना पसंद नहीं करता था। उस नगर का कोई भी युवक, राजकुमार छोड़ो, कोई भी युवक उससे शादी करने का इच्छुक नहीं था। सब उसकी बुराई करते थे, कैसी नकचढ़ी राजकुमारी है, किसी का आदर सम्मान नहीं करती, कितनी घमंडी है। पर जब उस गरीब लड़के ने, जो राजकुमार राजकुमार के लिए जो लड़का देख रहे थे तो एक दिन राजा ने अपनी परेशानी उस गरीब लड़के के सामने कही, जो कि अब राजमहल में एक अच्छे ओहदे पर था। तब उसने राजकुमारी को देखा तो उसे उसे पहली नज़र में ही राजकुमारी पसंद आ गई और वह उससे प्यार कर बैठा। वह जब उससे शादी करने के लिए उसने हाँ की तो राजा ने उसे बहुत समझाया कि यह सब उसके बस की बात नहीं है, लेकिन लड़का ने कहा कि वह उस राजकुमारी से अब प्यार करने लगा है, उसके लिए वह जी जान से अपनी जान भी जो है दे देगा। तब राजा को विश्वास हो गया कि लड़का बहुत समझदार है और उसकी लड़की के लिए ठीक रहेगा। तब राजा ने अपनी राजकुमारी की शादी उस गरीब लड़के के साथ कर दी। अब वह दोनों जो शादी कर, उनकी शादी हो गई और दोनों पति पत्नी बनकर रहने लगे। लेकिन उस लड़की ने यह बोला कि अगर तुमने अपना वचन नहीं निभाया या शादी के बाद तुमने अपना वचन तोड़ दिया तो तुम्हें मैं मौत के घाट उतार दिया जाएगा। वह लड़का अपनी बात पर डटा रहा। उसने राजा की बेटी की सारी वचनों का जो वचन दे दिया कि वह कभी भी अपने वचन से पीछे नहीं हटेगा। अब धीरे धीरे उनकी शादी को समय बीतने लगा। दोनों बहुत खुशी से जीवन व्यतीत कर रहे थे। लेकिन कहते हैं ना, खुशियां ज्यादा ठह, दिन ठहरती नहीं हैं। यही उस लड़के के साथ हुआ। नसीब का खेल था कि एक दिन अचानक राजकुमारी बीमार पड़ गई। बहुत से राजा ने बहुत से वैद्यों को उसकी दवा गोली कराई, लेकिन राजकुमारी ठीक नहीं हो पा रही थी। राजा ने दूर दूर से बड़े बड़े नामी गिरामी वैद्यों को बुलाया, लेकिन उसकी बीमारी का कोई अंत नहीं हो पाया। वह ठीक नहीं हुई और बीमार रहने के कारण एक दिन उस राजकुमारी की जो है मृत्यु हो गई। अब तो उस लड़के को अपनी पत्नी के साथ उस कब्र में तब तक रहना था जब तक कि उसकी मृत्यु नहीं हो जाएगी। अब जो उसकी जो रानी की जो कब्र थी, राजकुमारी जो थी, उसकी राजा ने एक बड़ी सी कब्र बनवाई, लेकिन उसे अपने दामाद पर बहुत तरस आ रहा था। वह सोच रहा था कि यह बेचारा तो जीते जी मर जाएगा और बहुत ही होनहार लड़का है। लेकिन वह अपनी पत्नी को दिए हुए वचन पर अड़ गया। उसने कहा कि मैंने अपनी पत्नी को जो वचन दिया था, इसलिए मुझे इस कब्र में उसके साथ दफन कर दीजिए। राजा ने जो कब्र बड़ी बनवाई थी ताकि जब तक वह लड़का जीवित रहेगा तब तक वह कुछ दिन जब तक कि उसकी मौत नहीं हो जाती है भूख प्यास के कारण, तब तक तो वह कब्र में जीवित रहेगा।
इसलिए राजा ने उसके खाने पीने के लिए कुछ सामान भी कब्र के अंदर रखवा दिया। बेचारा लड़का उस भोजन में से बहुत कम भोजन करता, जिससे कि वह लंबे समय तक जीवित रह सके, क्योंकि जीते जी मरना बहुत कठिन होता है, आसान नहीं होता है कि तड़प तड़प के भूख प्यास से मरे, बहुत बड़ी कठिनाई होती है। पर अब इस कब्र में घुट घुट कर मरने के अलावा उसके पास कोई और रास्ता नहीं था। बाहर निकलने पर राजा के सिपाही उसको जान से मार देते और धीरे धीरे अब वह अपना थोड़ा थोड़ा भोजन करता और उसी में पड़े पड़े उसका दिन व्यतीत हो जाता। अब धीरे धीरे उसका भोजन पानी खत्म होने लगा। अब वह अपनी मौत का इंतजार करने लगा। तभी उसने एक दिन देखा कि एक बड़ा सा सर्प उस कब्र में घुस गया। लड़के ने देखा कि सर्प बहुत फुंकार मार रहा था, बहुत खतरनाक सर्प था। तभी उसने अपनी तलवार निकाली, जो कि तलवार लेकर वह कब्र में गया था, और उस सर्प के तीन टुकड़े कर दिए। अब वह सर्प वहीं तड़पड़ाकर वहीं खत्म हो गया, उसके टुकड़े टुकड़े उधर पड़े हुए थे। अगले दिन तभी एक दूसरा सर्प उस कब्र में आया और उस कब्र के अंदर घुस गया। वहां पर उसने सांप को मरे हुए देखा तो वह सर्प तुरंत उल्टा हो गया, तुरंत वापस चला गया। फिर थोड़ी देर बाद वह सर्प अपने मुंह में एक बूटी पकड़कर लाया और कब्र के अंदर घुस गया। उस बूटी को उसने मरे हुए सांप के फन और आंखों पर रखा, जो उसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे उन सब पर उसने उस बूटी को रखा, जिससे उसका शरीर जुड़ गया और सर्प जीवित हो गया। यह देख वह लड़का यह सब देख रहा था कि दोनों सर्प जिंदे हो गए, दूसरा सर्प जो काटा था वो जिंदा हो गया और दोनों सर्प कब्र से बाहर निकल गए। लेकिन उस लड़के को देखकर वह सर्प जल्दी जल्दी में अपनी बूटी वहीं छोड़ गया। अब लड़के ने सोचा कि क्यों ना एक बार आजमा कर देख लें कि यह बूटी क्या इंसानों पर भी काम करती है। जब इससे मरा हुआ सर्प जीवित हो गया तो हो सकता है शायद मेरी पत्नी भी जीवित हो जाए। और उसने वह बूटी उठा ली जो सांप छोड़कर गया था, और उस बूटी को उसने अपने पत्नी के आंखों पे और गले पर लगा दिया। तभी उसकी पत्नी ने थोड़ी देर बाद अपनी आंखें खोल दी। यह देखकर लड़का बहुत हैरान हुआ और उसकी प्रसन्नता का कोई ठिकाना नहीं रहा। अब उसने कब्र का दरवाजा खटखटाया तो सिपाहियों ने राजा को इसकी सूचना दी।
राजा ने खुद आकर उस कब्र का दरवाजा खोला तो वह राजा हैरान रह गया कि उसका दामाद और पुत्री दोनों जीवित हैं। यह देखकर राजा ने उन दोनों को अपने गले लगा लिया, लेकिन राजा को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। लड़के ने इस बूटी के बारे में किसी को नहीं बताया। यह बूटी उसने सिर्फ अपने विश्वास पात्र नौकर को संभाल कर रखने के लिए दी, जिस पर वह बहुत ज्यादा विश्वास करता था और वह नौकर भी उसके प्रति बहुत ईमानदार था। उसने सोचा कि कभी जिंदगी में इसकी जरूरत पड़ सकती है, इसलिए नौकर ने भी वह बूटी संभाल कर रख दी। अब यह सोचकर कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। अब जो राजा की लड़की थी उसके व्यवहार में बदलाव आ गया, उसकी बहुत सी आदत बदल गई। अब वह अपने पति से बात बात पर लड़ने लगी। उससे वह प्यार नहीं करती थी जैसे कि वह पहले प्यार करती थी। अब वह बात बात पर उससे लड़ती झगड़ती, ताने देती और अपने पिता को भी वह ज़्यादा पसंद नहीं करती थी और अपने पिता की गद्दी का मालिक भी खुद को समझती। अब जो है, लेकिन राजा के आगे वह कुछ ज़्यादा नहीं बोल पाती थी, लेकिन मन में अपने पति से वह एक तरह से नफरत करने लगी। उसे उसमें कोई भी प्यार नहीं रहा। वह उस रिश्ते को ख़त्म कर देना चाहती थी कि इस आदमी को मुझे पसंद नहीं है और इसके साथ मैं ये बंधन में नहीं रहना चाहती। अब उस लड़की ने अपने पिता से कहा कि पिताजी, मैं कहीं बाहर घूमने जाना चाहती हूँ, किसी दूसरे देश में घूमना जा चाहती हूँ कि ज़िंदगी में मेरे साथ इतना कुछ घटित हुआ है, मैं कहीं दूसरे देशों में घूमूंगी तो कम से कम मेरा दिमाग बदलेगा और मेरा हवा पानी बदलेगा। राजा भी खुश था कि चलो मेरे बेटी जमाई जाएंगे तो इनको भी घूम फिर कर लौट आएंगे, जहाँ भी ये घूमना जाना चाहते हो तो इन्हें भी जो थोड़ी तसल्ली मिलेगी, इनका भी दिमाग बदलेगा, इधर उधर घूमेंगे तो। अब राजा ने जो जहाज था उसमें उनकी सारी सुख सुविधाओं का सामान भरकर रखवा दिया और दोनों वहां से रवाना हो गए। जो कैप्टन जहाज चला रहा था, जब राजकुमारी ने उस कैप्टन को देखा तो वह कैप्टन उसे अपने पति से ज्यादा आकर्षक और सुंदर लगा और वह उसे देखने लगी और सोचने लगी कि अपने पति से कैसे पीछा छुड़ाए ताकि यह इस कैप्टन को कैप्टन से शादी कर ले। जब उसने कैप्टन को देखा और कैप्टन ने उस राजकुमारी को देखा तो दोनों के नयन मिल गए। तब वह राजकुमारी कैप्टन से कहने लगी कि अगर तुम मुझसे शादी करना चाहते हो तो तुम्हें मेरी सहायता करनी होगी।
नहीं तो मैं तुम्हें मौत के घाट उतरवा दूंगी। रानी थी, राजकुमारी थी तो कुछ भी कर सकती थी। कैप्टन ने सोचा कि राजकुमारी सुंदर है और मतलब मेरी पत्नी बनने के लायक है। उसने जो कैप्टन से उसने रानी को विश्वास दिलाया कि वह उसके काम में उसकी मदद कर देगा। तब उसने कहा कि जो यह मेरे साथ है, यह मेरा पति है, इसको मारने में मेरी जो है मदद कीजिए। तब जो है कैप्टन और उस राजकुमारी ने जो उसका पति सोया हुआ था उसको उस नदी में, मतलब जो सागर था उसमें धक्का दे दिया, जिससे वह गहरे पानी में समुद्र में गिर गया और उन्होंने सोचा कि अब तो यह मर जाएगा, अपने पति से पीछा उसका छूट जाएगा और वह कैप्टन से शादी करेगी और कैप्टन के साथ इसका मजे से रहेगी। कैप्टन को भी इसमें अपना फायदा नजर आया तो उसने उसका जो है उसके सोते पति को धक्का दे दिया और राजकुमारी का पूरा साथ दिया। लेकिन जब वो राजकुमारी और कैप्टन उस लड़के को उस पानी में धकेल रहे थे तो यह सब उसका जो विश्वास पात्र नौकर था वह देख रहा था। उसने यह सब देखा तो उसने चुपचाप वह जहाज से निकला और एक जो जहाज में जो इस्तेमाल करने के लिए, इमरजेंसी के लिए, आपातकाल के लिए एक नाव रखी होती है, वह उसने निकाली और जो बूटी उसके पास सुरक्षित रखी थी वह भी उसने ले ली। उस नाव से वह जल्दी से समुद्र के बीच में गया और नाव से कूदकर उसने अपने मालिक को बचा लिया और उसे लेकर उसने जो नागों वाली बूटी थी उसके माथे पर रख दी, जिससे वह उसकी मूर्छा टूट गई और वह बिल्कुल ठीक हो गया। जब उस राजकुमारी के पति को यह सारा पता चला तो उसे अपनी पत्नी की करनी पर बहुत दुख हुआ कि मेरी पत्नी मेरे साथ कैसा धोखा कर सकती है। मैं तो उसका साथ देने के लिए उसकी कब्र में रहा और वह मेरे साथ मतलब इतना धोखा कर सकती है अपने प्रेमी के साथ मिलकर। अब वह जो राजकुमार था, राजकुमारी का जो पति था, वह अपने विश्वास पात्र नौकर से कहने लगा कि मुझे राजकुमारी से पहले उस महल में पहुंचा दो जहां राजा साहब हैं, राजकुमारी के पिताश्री हैं। अब जो राज जो उसका लड़के का नौकर था उसने उसे राजकुमारी और उस कैप्टन से पहले राजमहल में पहुंचा दिया। राजमहल में अपने दामाद को देखकर राजा साहब बोले कि क्या बात है, आप लोग इतनी जल्दी कैसे आ गए, मेरी बेटी कहाँ है?
तब लड़के ने राजा को सारी बात बताई कि आपकी बेटी और कैप्टन ने मिलकर मुझे पानी में धकेल दिया और मुझे मरा, मरा हुआ मान लिया। लेकिन राजा को उस लड़के की बातों पर विश्वास नहीं हुआ। वह कहने लगा कि मेरी बेटी ऐसा नीच काम नहीं कर सकती। जिस आदमी के लिए उसने इतने दिन कब्र में गुजारे और वह जो उसके ऐसे नहीं मार सकती, वह इतनी बुरी नहीं है। वह तुम्हें बहुत प्यार करती है, वह जानती है कि तुमने अपने जीवन का कैसे बलिदान देने के लिए तैयार हो गई थी। मैं अपनी बेटी को बिल्कुल गलत नहीं ठहरा सकता। वह भला तुम्हें कैसे मार देगी? तुम उसके साथ कब्र में जाने के लिए तैयार थे, उसमें कब्र में रहे और उसे जीवित करके लाए, उसको जीवन दान दिया। लेकिन तब वह लड़का कहने लगा, राजा साहब, अगर आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो आप मुझे यहीं राजमहल में कहीं छिपा दीजिए और किसी को ये बात पता नहीं चलनी चाहिए। जब राजकुमारी आएगी तो आप दूध का दूध और पानी का पानी कर लेना। अब राजकुमार जो राजा था उसने राजकुमारी के पति को अपने महल में छुपा दिया। अगले दिन उसकी बेटी का जहाज भी वापस आ गया और जब बेटी राजा के पास पहुंची तो राजकुमारी बड़ी दुखी होकर रोने लगी और उसने कहा राजा ने कि क्या बात है, तुम अकेली कैसे आई हो और तुम्हारा पति कहाँ है? तब वह दुख से रोते हुए और ज्यादा तेज तेज चिल्लाते हुए कि जैसे वो कितनी दुखी है, चिल्लाते हुए कहने लगी, बहुत जोर जोर से रो रही थी कि जैसे उसको कितना मतलब तकलीफ हो रही है, उसका पति जैसे खत्म हो गया है। कहने लगी, पिताजी मैं क्या बताऊं, रास्ते में मेरे पति की तबीयत बहुत खराब हो गई और उसके इलाज के बगैर ही हम उसे नहीं बचा सके कि समुद्र में हम उसका इलाज कहाँ से कराते, और अब वह इस दुनिया में नहीं है। अगर आपको मेरी बात का विश्वास नहीं है तो आप जहाज के कैप्टन से पूछ सकते हो। वे मेरे साथ है होते तो मैं जरूर उन्हें साथ लेकर आती, लेकिन अब वे इस दुनिया में नहीं रहे। राजा जब अपनी बेटी की यह बातें सुनी तो उसे अंदर से बहुत क्रोध आया कि वह राजा अपनी बेटी की झूठी कहानी चुपचाप सुनता रहा। फिर थोड़ी देर बाद उसने उसके पति को दरबार में बुलाया। अपने पति को जीवित देखकर राजकुमारी हैरान रह गई। उसे तो जैसे सांप सूंघ गया। वह अपने पिता से अपनी झूठ बोलने के लिए माफी मांगने लगी।
पर उसके पिता ने उससे साफ साफ कह दिया, जो इतने प्यार करने वाले पति की नहीं हुई वह मेरी क्या होगी, इसलिए इसको मौत की सजा दी जानी चाहिए या इसको कारावास में डाल दो। जब उसे मौत की सजा दे दी तो सैनिक उसे कारावास में डालने के लिए ले जाने लगे। तभी वह लड़का आया और कहने लगा कि राजा साहब, मेरी पत्नी को आप माफ कर दीजिए, इसने तो अपने सच्चे पति को धोखा दिया। राजा कहने लगे कि मैं इसको माफ नहीं करूंगा, इतना प्यार करने वाला और सच्चा पति था इसका, जिसको इसने धोखा दिया, मैं इसे क्षमा नहीं करूंगा। अगर कोई और उस तब उस लड़के ने कहा कि महाराज, जब मैं कह रहा हूँ मैं अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता हूँ, अगर आप इसे मृत्यु दंड दे दोगे तो मैं इसके बिना जीवित नहीं रह पाऊंगा। तब राजा ने कहा कि ठीक है, तुम कहते हो तो मैं इसे माफ कर देता हूँ, अगर कोई और होता तो मैं उसे कभी क्षमा नहीं करता और उसे जान से मरवा डालता। अब उसको अपनी बेटी को माफ कर दिया और फिर राजकुमारी अपने पति के साथ खुशी खुशी रहने लगी। राजा के अब कोई पुत्र नहीं था, तो राजा ने सोचा कि मेरा इतना अच्छा दामाद है, संस्कारी है, तो क्यों ना मैं इसके हाथों ही राज्य की बागडोर संभालने के लिए इसे ही दे दूं। तब राजा ने अपने मंत्रियों से सलाह मशवरा किया और सभी ने उसको राजा बनाने की सलाह दे दी। अब जो राजा बन गया और वह बहुत ही अच्छे ढंग से राजकाज चलाने लगा। अब उस लड़के ने अपने गरीब माँ बाप को भी अपने पास बुला लिया और सब लोग बड़े आनंद के साथ सुखी सुखी जीवन बिताने लगे। तो दोस्तों, भाग्य का कुछ पता नहीं है, कब किसकी किस्मत पलट बदल जाए, कब किसके भाग्य में क्या हो जाए। वह गरीब लड़का जिसको खाने के लिए भी अन्न का दाना नहीं मिल रहा था और वह एक राजा बन गया। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें।